नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra mishra। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर माह के चौथे माह यानी चौथे सप्ताह के बारे में, यानी कि 21 सितंबर से लेकर 27 सितंबर 2020 तक का समय मिथुन राशि वाले लोगों के लिए 21 सितंबर से 27 सितंबर तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में किस तरह के बड़े परिवर्तन होने वाले हैं जो आपके दिनचर्या को निश्चित रूप से प्रभावित करेंगे और ये सात दिन आपको धन लाभ देंगे। और ये सप्ताह बेहद खास सप्ताह भी आपके लिए होने वाला है, क्योंकि इस सप्ताह में वो ग्रह राशि परिवर्तन करेगा जो बहुत ही महत्वपूर्ण परिवर्तन माना जाता है। देखिए, सबसे बढ़िया जो गोचर होता है वो शनि का गोचर होता है और उसके बाद जो दूसरे नंबर पर गोचर आता है वो राहु का गोचर आता है। और ये जो सप्ताह है ये आपके लिए उस गोचर का साक्षी बनने वाला है। तेईस सितंबर को राहु अपनी राशि परिवर्तन करेगा। राहु मिथुन राशि से निकलकर वृषभ राशि में प्रवेश करेगा, क्योंकि यह हमेशा वक्री होते हैं, उल्टे चलते हैं, इसलिए एक भाव पहले पीछे आ जाते हैं। इसके साथ ही केतु का गोचर होगा तेईस सितंबर को ही वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे। इसके अलावा बाईस सितंबर को बुध का गोचर यानी आपके राशि के स्वामी का गोचर होगा, बुध तुला राशि में प्रवेश करेंगे। तो इतने अहम गोचर इस सप्ताह में होने वाले हैं जो बहुत ही मिथुन राशि वालों आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगर चंद्रमा की स्थिति की हम बात करें तो देखिए, चंद्रमा 21 सितंबर 2020 से तुला राशि से गोचर करेंगे, यानी आपके पंचम भाव से गोचर करेंगे और तुला राशि से गोचर करते हुए यहाँ पर 27 सितंबर 2020 तक मकर राशि में पहुंचेंगे। तो चार भावों में चलेंगे, तुला, वृश्चिक, धनु और मकर राशि में। ये चार भाव सक्रिय होंगे और चंद्रमा मन के कारक ग्रह हैं। चंद्रमा जिसमें, जिस भाव में जाते हैं उसी के अनुसार वो फल देते हैं। शुभ भाव में बैठते हैं तो शुभ फल देते हैं और अशुभ भाव में बैठते हैं तो अशुभ फल देते हैं। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि वालों, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर मिथुन राशि वालों के लिए तुला राशि से जब गोचर करेंगे चंद्रमा और गोचर करते हुए अगर यहाँ पर मिथुन राशि वालों के लिए देखें तो यहाँ पर आपके पंचम भाव, तीसरे, सप्तम और अष्टम भाव पर गोचर करेंगे, यानी सक्रिय रहेंगे। ये जो चंद्रमा का गोचर होगा चार भाव में सक्रिय भाव में होंगे, उसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें प्रभाव होगा चंद्रदेव का, और बुध ग्रह का भी प्रभाव होगा जो आपके राशि के स्वामी हैं यहाँ पर। साथ में सूर्य का प्रभाव होगा जो यहाँ पर 17 सितंबर को ही प्रवेश कर चुके हैं, गोचर कर चुके हैं। तो सबसे बड़ा तो देखिए हम आपको बताएं यहाँ पर कि राहु और केतु का जो होगा, तो चलिए पहले हम विस्तार से जानते हैं। मिथुन राशि वाले जातकों के लिए जो अभी से यह समय है, ये कई तरह के लाभ देने वाला समय होगा। किस तरह का लाभ देने वाला समय होगा, तो अगर आप प्रॉपर्टी में निवेश करते हैं, जमीन में निवेश करते हैं, तो उससे आपको बहुत अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। या आप ऐसे ही किसी फील्ड से जुड़े हुए हैं, आप कई प्रॉपर्टी का काम कराते हैं, ब्रोकर हैं, आप बिल्डिंग से रिलेटेड कुछ काम कराते हैं या बिल्डिंग मटेरियल से जुड़ा हुआ काम करते हैं, यानी कि ज़मीनी चीज़ से जो जुड़ा हुआ काम करते हैं, उन लोगों को बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा, बहुत अच्छा लाभ की उम्मीद बनी हुई है। या आप कोई प्रॉपर्टी के मामले में मीडिएटर हैं तो आपके लिए ये जो समय है बहुत अच्छा समय साबित होने वाला है। तो इस सप्ताह में आपको किसी मौके को नहीं गंवाना है, नहीं छोड़ना है। और मिथुन राशि के लोगों के लिए ये जो सप्ताह के शुरुआत शुरुआती दिन है बहुत अच्छे हैं, बहुत ही शुभ रहने वाले हैं, क्योंकि आपके पंचम भाव पर चंद्रमा है और यहाँ पर देखा जाए तो आपके लिए कई शिक्षा के मामले में भी लाभ होगा। साथ ही साथ मन की जो सोच होगी बहुत ही सकारात्मक होगी। यहाँ पर देखें तो सूर्य ग्रह का भी प्रभाव है, तो ऐसे में आपको और राहु का भी गोचर हो रहा है, तो ऐसे में यहाँ पर चूंकि राहु वृषभ राशि में है तो यहाँ पर आपको कई तरह के लाभ देने वाले हैं। आप कई चीज़ों को सावधानी भी रखनी होगी। यहाँ पर चूंकि राहु का गोचर है तो कई चीज़ों में सावधानी भी रखनी है। आपके यानी कि जैसे कि मान लीजिए आपसी लोगों से मतभेद हो सकते हैं, परिवार में, पारिवारिक जीवन में किसी के साथ मतभेद की स्थिति हो सकती है, या फिर हो सकता है दोस्तों के साथ किसी बात को लेकर मतभेद हो जाए, तो इन चीज़ों को आपको सावधानी भी रखनी है। इन चीज़ों से अपने परिवार संबंधी चीज़ों में आपको सावधानी रखनी है। जीवन साथी, चूंकि सप्तम भाव में भी चंद्रमा जाएंगे तो जीवन साथी से बात करते समय आपको उनकी भावनाओं का कद्र करना होगा, उनकी भावनाओं को आहत ना पहुंचे उनका ध्यान रखना होगा। माता पिता के साथ भी बात करते समय थोड़ा संयम से पेश आना होगा। तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखिए, यानी कि बहुत ज़्यादा बहुत ही अच्छा रहेगा अगर आप ध्यान देते हैं। दोस्तों के साथ यानी जो आपके मित्र हैं उनके साथ भी आपको ध्यान रखें कि वाद विवाद की स्थिति पैदा होती है तो उस मामले में आपको शांत रहने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि क्रोध में आकर, आवेश में आकर कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं आप जो आपके विवाद को बढ़ा सकता है। तो मिथुन राशि वालों, आपके लिए थोड़ी सावधानी रखने वाली चीज है। और हाँ, एक चीज जिसमें आपको सावधानी रखनी है, स्वास्थ्य संबंधी, चूंकि छठे भाव में भी गोचर करेंगे चंद्रमा यहाँ पर मिथुन राशि वालों, तो आपको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां देखने को आपको मिल सकती है। और अगर पहले से ही स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां चल रही थी तो ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता है होगी।
खास तौर पर यानी कि आपको वो व्यक्ति जिनकी बीपी की समस्या है, हार्ट की समस्या है या शुगर की परेशानी है, ऐसी परेशानियां हैं तो ज़्यादा ऐसी परेशानियां जिन लोगों को है तो केयर करनी होगी। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और पारिवारिक जीवन का भी ध्यान रखें। अब नौकरी करने वालों लोगों की बात करते हैं तो जो जातक मिथुन राशि वाले नौकरी करते हैं उनके लिए भी समय काफ़ी अनुकूल है। छठा भाव नौकरी का भी होता है। बिजनेस के लिए काफ़ी अनुकूल है। काफ़ी दिनों से अगर आप पदोन्नति आपकी रुकी हुई थी और आपको लगता था कि यहाँ पर हमारी पदोन्नति होनी है तो वो आपके लिए वो वक्त आपके लिए हो सकता है। आर्थिक स्थिति के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा ये सप्ताह रहने वाला है। आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, यानी कि आपके लिए समय बहुत अच्छा, ये सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है धन के मामले में। यह समय धन आने का समय है। यह समय में पैसों को धन आने का दिन कहा जा सकता है। इन सात दिनों में पैसा जरूर आएगा, धन आएगा, चाहे सैलरी के रूप में आए या किसी प्रॉपर्टी से आए या पैतृक संपत्ति से भी पैसा आ सकता है, या अपने कोई प्रॉपर्टी आपने खरीदी हुई थी पहले और आपको पता चला कि उसका अचानक रेट बढ़ गया तो वहाँ से भी आपको खुशखबरी देखने को मिलेगा, यानी कि पैसे की आवक जरूर देखने को मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं विद्यार्थियों की। तो देखिए, विद्यार्थियों के लिए वो समय जो काफ़ी अनुकूल है, बहुत ही शानदार कहा जा सकता है ये सप्ताह। अगर आप हायर एजुकेशन में हैं और आप कहीं टैक्स से रिलेटेड इंजीनियर का काम करते हैं या आप कलात्मक चीज़ों से जुड़े हुए हैं और वहाँ आपने कुछ किया है तो आगे बढ़ने में आगे बढ़ने के संकेत मिल सकते हैं, आपका नाम बढ़ सकता है आगे। तो विद्यार्थियों के लिए भी यह समय बहुत अच्छा कहा जा सकता है। उनके नाम को बढ़ाने वाला, उनके काम को बढ़ाने वाला, आपको आगे बढ़ने का बहुत से मौके मिलेंगे। और हम छोटे क्लास के स्टूडेंट की बात करते हैं तो उनके लिए भी बहुत अच्छा, अपनी पढ़ाई पर आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें, आगे बढ़ने से कोई भी आपको नहीं रोक सकता मिथुन राशि वालों। और अगर राहु केतु की बात करें तो राहु का ये जो गोचर होगा ये भी आपके लिए बड़ा अच्छा साबित होगा। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए राहु बहुत कुछ देकर जाने वाला है। और देखिए, राहु का कोई टाइम नहीं होता। राहु गोचर करते हैं तो आपको देगा या गोचर खत्म होते होते देगा या शुरू में ही देगा, दोनों उसके ऊपर ये निर्भर करता है। क्योंकि देगा तो इस दौरान कभी भी आपको दे सकता है। अच्छे गुणों की प्राप्ति भी आपको इस समय हो सकती है, उसकी शुरुआत हो सकती है। बस आपको अपने काम पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस और ध्यान यानी बनाने की ज़रूरत। कर्मठ बने, बेकार की चीज़ों से नज़रअंदाज करें तो आप निश्चित रूप से कामयाब हो सकते हैं। तो दोस्तों, और ऐसी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। जय श्री कृष्ण।